Hello friends, welcome back to my channel Rainbow. और ये देखिए एलोवेरा प्लांट। तो एलोवेरा एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और एक बहुत ही अच्छा मेडिसिनल प्लांट होता है, ये आप सभी को पता है। और तो आज जो मैं बताऊंगी फ्रेंड्स, इसको कैसे आप ग्रो कर सकते हैं, कौन सी मिट्टी देना है, कैसे देखभाल करनी है, कैसे Fertilizer देना है और कैसे इससे बहुत सारा न्यू पप्स आप निकाल सकते हैं। तो बहुत ही इजी तरीका है इसको ग्रो करने का, तो सारा ही मैं बताती जाऊंगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए मेरे पॉट में बहुत सारा न्यू पप्स निकला हुआ है, तो आपके भी इस तरह नए नए प्लांट्स बनते जाएंगे। तो देखिए ये छोटे छोटे प्लांट्स बने हुए हैं, लेकिन इनको सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो होती है अच्छी पोरस मिट्टी की, वेल ड्रेन मिट्टी की। तो अगर आप वेल ड्रेन सॉइल बनाएंगे तो ये बहुत ही बढ़िया से चलेंगे, नहीं तो ये गलकर सड़कर मर जाएंगे। तो चिकनी मिट्टी में कभी भी इनको नहीं लगाना है। और ये अपने पत्ते में बहुत सारा जेल बनाए रखते हैं, तो इनके जेल अच्छे से बनने के लिए इनको जो चाहिए वो है इनको टाइम टू टाइम पानी की तेज़ धार से इनको वॉश करते रहिए, तो ये पत्तियाँ फ्लैशी रहेंगी, क्लीन रहेंगी और जेल भी अच्छे से बनेंगी। तो ये मेरा जो बड़ा प्लांट है ये है मदर प्लांट, तो इससे ही बहुत सारा पप्स निकला हुआ है और मैं इनको अलग करती रहती हूँ। तो सबसे पहले मिट्टी की बात करते हैं। मिट्टी इनको 50% गार्डन सॉइल देना है, 30% सैंड देना है और 20% कंपोस्ट देना है। तो इनको पोरस मिट्टी चाहिए, यानी पानी देने के साथ ही साथ पानी निकल जाना चाहिए और पॉट के नीचे अच्छा सा ड्रेनेज होल होनी चाहिए। और जो पॉट देना है वो थोड़ा चौड़े टाइप का पॉट देना है, जैसे किसी गमले में लगा सकते हैं। और इनकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इनके रूट्स बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाती, गहरी नहीं जाती। और ये देखिए कितना सारा पप्स निकल रहा है। तो ये सारे साल भर ही इनका प्रोसेस चलता रहता है। ठंडी में थोड़ा कम ग्रोथ करते हैं, लेकिन अभी इनका जो टाइम है वो ग्रोइंग पीरियड चल रहा है। तो मेरी पॉट की मिट्टी कुछ ड्राई हो चुकी है, तो ये ध्यान रखने वाली बात है कि बहुत ज़्यादा दिनों तक पॉट की, पॉट की जो मिट्टी है वो ड्राई ना हो। इस तरह कंडीशन होने से पत्तियों में जल थोड़ी कम हो जाती है। और मैं कुछ दिन हुआ है इनको थोड़ा देखभाल कम कर रही हूँ, तो इसके वजह से भी कुछ ऐसा हाल है।
तो ये देखिए मैं इसको निकाल कर दिखा रही हूँ। इस तरह आप किसी भी प्लांट को उखाड़ कर रख देंगे तो भी ये प्लांट जल्दी से मरता नहीं है। तो इसके रूट बहुत ज़्यादा बनते नहीं हैं और बहुत ज़्यादा गहरे भी नहीं जाते, इसलिए इसको कम हाइट वाले पॉट में ही लगाना है। और कम हाइट देने से क्या होता है फ्रेंड्स, इसके जो पप्स हैं बहुत ज़्यादा बनती रहती हैं। तो मैंने ख़ुद देखा है और आप देख रहे हैं मेरे पॉट में कितने सारे पप्स निकले हुए हैं और कितने छोटे-छोटे पॉट में मैंने लगाया है। इनकी हाइट 4 इंच 5 इंच ऐसा ही है, लेकिन मिट्टी थोड़ी भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए क्योंकि इसके जो रूट होते हैं शैलो रूट्स होते हैं और अगर मिट्टी हार्ड होगी तो ये अच्छे से नहीं चल पाएगा और पप्स भी नहीं निकालेगा। तो भुरभुरी मिट्टी में ये अच्छे से चलता है और यानी रेतीली मिट्टी देना है इसको। सैंड आप ज़रूर मिलाइएगा, कोकोपीट मत दीजिए क्योंकि कोकोपीट से क्या होता है पानी होल्ड रहता है और जो प्लांट होता है ये सड़ने का ख़तरा रहता है। तो आप सैंड मिलाइएगा और इसकी जो कंपोस्ट की मात्रा है जो मैंने बता दिया है। और साथ ही साथ आपको जो करना है, ये देखिए ये इस तरह के जो स्टेम्स होते हैं लंबे होते जाते हैं और पप्स यहाँ से इसके जो स्टेम्स होते हैं यहाँ के लंबे लंबे इसी स्टेम से ही पप्स निकलते हैं। तो इस तरह आप अगर इसको पॉट में फ्लैट करके लगाएंगे तो इसी स्टेम से नए नए शूट्स निकलते रहेंगे और तो इस तरह से आपके नए नए प्लांट्स बनते जाएंगे, नए पप्स निकलता जाएगा। तो मेरे तो कितने सारे बन चुके हैं आप देख सकते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो स्टेम है मैं इसको निकाल कर देख देख सकते हैं आप। तो इसको मैंने पहले एक स्टेम बहुत ही लंबी हो चुकी थी, इसको मैंने काट करके ऐसे ही मिट्टी में रख दिया था, तो इससे नए नए जो पप्स निकल रहे हैं। तो आप इस तरह नए नए प्लांट बना सकते हैं। मैंने आपको बताया है, आपको पत्ती काट कर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। पत्ती काट कर लगाएंगे हो सकता है पत तो इस तरह हो सकता है पत्ती सड़ जाए, और मैंने कभी ऐसा ट्राई नहीं किया है। तो ये आसान तरीका है, आप मिट्टी में इस तरह जो नए लंबे स्टेम होते हैं इनको रख दीजिए और बहुत सारे न्यू पप्स अपने आप ही निकलते रहते हैं और कितना सारा प्लांट बनता रहता है। और प्लांट को पत्तियों को फ्लैशी रखने का जो तरीका बताया है मैंने, प्लांट के ऊपर पानी की तेज़ धार से स्प्रे कीजिए, पत्तियां फ्रेश रहेंगी और इसकी धूल मिट्टी चली जाएगी तो पत्तियां बहुत ही जल्दी से जेल बना पाएंगी। और आप क्या कर सकते हैं, इनके जो प्लांट्स हैं इनको आप सेमी शेड में ग्रो कीजिए। इनको धूप बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, अगर शेड में रख सकते हैं तो शेड में रखिए, नहीं तो थोड़ी एक आध घंटे की धूप आ जाए तो काफ़ी है। इनको धूप की ज़रूरत नहीं होती फ्रेंड्स, ये शेड में ही बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं और इनकी पत्तियां भी फ्रेश ही बनी रहती हैं। धूप में रखेंगे तो पत्तियां पत्तियां रेडिश होती जाएंगी, ग्रीन नहीं रहेंगी और पत्तियों में जल भी कम बनेगा। और ये देखिए स्टेम से कैसे नया पप्स निकलता है, आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह आप नया नया प्लांट बहुत आसानी से बना सकते हैं फ्रेंड्स। और इसको जो Fertilizer देना है वो आप, अ, काउडंग कंपोस्ट को भिगाकर लिक्विड Fertilizer दे सकते हैं, या ऐसे भी आप तो महीने में एक बार आप वर्मी कंपोस्ट 1 या 2 मुट्ठी मिट्टी में दे सकते हैं। और चाय पत्ती जो होती है ये अच्छी होती है। चाय पत्ती को सुखाकर, अ, पॉट के साइड साइड में 1 या 2 चम्मच दे देंगे तो भी प्लांट को बढ़िया न्यूट्रिशन मिलता रहेगा। और ये देखिए काउडंग कंपोस्ट को भिगाकर जो टी बनता है वो मैं प्लांट में देती हूँ। तो गीली मिट्टी में कभी भी Fertilizer और पानी कुछ भी नहीं देना है। तो नए नए पप्स निकालने का तरीका आपको बता दिया है। एक तो चौड़े बर्तन में लगाना चाहिए और, अ, जो प्लांट है इसको थोड़ा फ्लैट करके ऐसे मिट्टी के ऊपर रख, रख देना है और ऊपर से मिट्टी दे देनी है। तो इससे नए नए शूट बन, अ, नए नए पप्स बनते रहते हैं। और ये जो Fertilizer मैंने बताया है काउडंग की लिक्विड, तो काउडंग कंपोस्ट को लिक्विड बनाकर आप 15 डेज़ में एक बार दे सकते हैं और इसको पतला करके ही देना है। और बहुत ज़्यादा Fertilizer की इसको ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और केमिकल Fertilizer बिल्कुल भी मत दीजिए क्योंकि ये हम कंज्यूम करते हैं। और अगर कुछ भी जानना हो फ्रेंड्स तो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और मेरे चैनल में आपको ऐसे ही बढ़िया जानकारी मिलती रहेगी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.